जय हिंद साथियों। साथियों आज का जो क्लास होगा वह होगा उनचालीसवां क्लास, ठीक है। तो आपको वीडियो में अंत तक बने रहना है और दोस्तों को ज़रूर से ज़रूर शेयर करना है, ठीक है। इसमें आज जो होगा टोटल चार चैप्टर को कवर करते हुए आगे बढ़ेंगे, इसलिए वीडियो स्किप नहीं करना है और दोस्तों को ज़रूर से ज़रूर शेयर करना है, ठीक है। बढ़ते हैं, पहला जो चार चैप्टर कवर करेंगे, पहला जो चैप्टर है वह कौन सा चैप्टर है उसको देखते हैं, ठीक है साथियों। इसलिए आपको वीडियो में अंत तक बने रहना है और दोस्तों को जरूर से जरूर शेयर करना है, ठीक है। तो साथियों पहले हम इसको देख लेते हैं, चार चैप्टर जो कवर करेंगे कौन कौन सा चैप्टर रहेगा, ठीक है। तो पहला जो रहेगा वो रहेगा भारत के प्रमुख नदी बांध, ठीक है। फिर नेक्स्ट रहेगा भारत की झीलें, फिर आगे नेक्स्ट रहेगा भारत के जलप्रपात, ठीक है साथियों। आगे नेक्स्ट रहेगा चैप्टर भारत की बहुउद्देशीय परियोजना। टोटल चार चैप्टर को कवर करेंगे, इसलिए आपको वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहना है और दोस्तों को शेयर करना है, ठीक है। और पीडीएफ के लिए टेलीग्राम में जुड़ जाना है, ठीक है। तो बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और देखते हैं पहला चैप्टर क्या है। टोटल चार चैप्टर कवर कवर करेंगे, ठीक है। पहला चैप्टर का पहला सवाल क्या है, ठीक है। तो साथियों ये पहला सवाल है, ध्यान से देखिएगा। चैप्टर का नाम है भारत के प्रमुख नदी बांध। इसका पहला सवाल है साथियों, बहुत इंपॉर्टेंट है कि भारत का सबसे ऊंचा नदी बांध कौन सा है। भारत का सबसे ऊंचा नदी बांध जो है साथियों वह है टिहरी बांध, ठीक है। इंपॉर्टेंट चैप्टर रहेगा साथियों, टोटल चारों, ठीक है। इससे सवाल पूछता ही पूछता है, ठीक है। इसलिए वीडियो स्किप नहीं कीजिएगा, दोस्तों को शेयर कीजिएगा, ठीक है। तो सबसे ऊंचा जो बांध है साथियों वह टिहरी बांध है, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। जितना भी टोटल सवाल होगा साथियों चार चैप्टर में टोटल एक ही क्लास में कंप्लीट कर दिया जाएगा, ठीक है। इसलिए वीडियो स्किप ना करना है, दोस्तों को शेयर करना है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। आगे नेक्स्ट है कि भारत में सबसे लंबा जो बांध है वह है हीराकुंड बांध। भारत का सबसे लंबा बांध कौन है? तो हीराकुंड बांध, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, टिहरी बांध किन दो नदियों के संगम पर स्थित है? टिहरी बांध किन दो नदियों के संगम पर स्थित है साथियों? तो भागीरथ व और भिलाना भिलागना दोनों के बीच में स्थित है, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट है चिल्का झील किस राज्य में स्थित है? चिल्का झील जो साथियों स्थित है वह है ओडिशा में, करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट है हीराकुंड बांध किस राज्य में है साथियों? तो हीराकुंड जो बांध है वह ओडिशा में है, ओडिशा में करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है रानी लक्ष्मीबाई बांध अवस्थित कहाँ है? तो बेतवा नदी पर स्थित है, करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। नेक्स्ट है पेट्रूर बांध जो है अवस्थित वह कहाँ है? तो तमिलनाडु में, करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है कोयना बांध स्थित जो है वो महाराष्ट्र में है, करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों कि अलमाटी बांध किस नदी पर स्थित है? अलमाटी बांध जो है वो कृष्णा नदी पर स्थित है, करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है हीराकुंड बांध किस नदी पर स्थित है साथियों? तो महानदी पर स्थित है, करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है थीन थीन बांध किस नदी पर बनाया गया? तो रावी नदी पर थीन बांध बनाया गया है, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है गांधीनगर जवाहर सागर तथा राणा प्रताप सागर बांध किस नदी पर निर्मित है? तो चंबल नदी पर निर्मित है, करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेथान बाल पहाड़ी व तेलिया बांध किस नदी पर बनाए गए हैं? तो बराकर नदी पर बनाए गए हैं, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों कि मेटूर बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो कावेरी नदी पर, करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, सवाल है साथियों कि मेटूर बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो वह कावेरी हो जाएगा, ठीक है। आगे नेक्स्ट है कि अलमाटी बांध किस नदी व राज्य में बनाया गया है? तो कृष्णा और कर्नाटक के बीच में बनाया गया है, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, नागार्जुन सागर बांध भारत के किस राज्य में स्थित है? तो आंध्र प्रदेश में है, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो साथियों ये पहला चैप्टर का टोटल जो सवाल था वह टोटल सोलह सवाल था, ठीक है, पहला चैप्टर का। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट चैप्टर की ओर, देखते हैं नेक्स्ट चैप्टर में कितना सवाल है, ठीक है। आगे जो नेक्स्ट चैप्टर है साथियों, यह है मेरा चैप्टर का नाम भारत की झीलें, ठीक है। तो इससे रिलेटेड जितना सवाल होगा टोटल कंप्लीट करेंगे, ठीक है। देखिए पहला सवाल क्या है, पहला है भारत की सबसे मीठे जल की, मीठे जल जो है वो कौन सी झील है? वह है चिल्का झील साथियों, मीठे झील के लिए जो प्रसिद्ध है वह है चिल्का, ठीक है। आगे नेक्स्ट है उत्तर पूर्वी भारत की सबसे बड़ी झील लोकटक किस राज्य में स्थित है? तो मणिपुर में स्थित है, करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है उमियम झील किस राज्य में स्थित है? उमियम झील जो है साथियों वह मेघालय में है, करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रसिद्ध लेगुन झील चिल्का किस राज्य में स्थित है? तो ओडिशा में है, करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत में ताजे जल की सबसे बड़ी झील वुलर झील राज्य में है, तो कौन सा राज्य में है साथियों? वह जम्मू कश्मीर में है, करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है लोनार झील किस राज्य में स्थित है? तो महाराष्ट्र में है, करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, विश्व प्रसिद्ध खारे जल की झील संभार किस राज्य में स्थित है? तो राजस्थान में है, करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है वेम्बनाड झील किस राज्य में स्थित है साथियों? तो वेम्बनाड जो है वो केरल में है, करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है कोलेरू झील किस राज्य में स्थित है? तो आंध्र प्रदेश में कोलेरू झील स्थापित है, ठीक है, स्थित जो है साथियों आंध्र प्रदेश में है, करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है जवाहर सागर, राणा प्रताप सागर तथा गांधी सागर जलाशय किस नदी पर स्थित है? तो चंबल नदी पर है, करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत में विशालतम लेगुन कौन सा है? लेगुन जो है वो कौन सा है साथियों? तो चिल्का लेगुन करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है लोकटक, लोकटक जो है साथियों वह झील है, करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट है, हैदराबाद एवं सिकंदराबाद के बीच कौन सा झील है? तो हुसैन सागर झील है साथियों, हैदराबाद एवं सिकंदराबाद के बीच जो झील है वह हुसैन सागर है, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की प्रसिद्ध लेगुन झील जो है वह कहाँ है? तो चिल्का झील को बोला जाता है, भारत की प्रसिद्ध लेगुन झील, ठीक है। तो आगे नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, कौन सी झील भारत के पश्चिमी तट पर स्थित है? कौन सी झील भारत के पश्चिमी तट पर स्थित है साथियों? तो अष्टमुडी झील जो है, अष्टमुडी झील भारत के पश्चिमी तट पर स्थित है, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, नागिन झील, नागिन झील किस राज्य में स्थित है? तो जम्मू कश्मीर में नागिन झील स्थापित है, ठीक है। तो यह साथियों दूसरा चैप्टर कंप्लीट हो गया, इसमें भी टोटल सोलह सवाल था, ठीक है। आगे नेक्स्ट अब तीसरा चैप्टर की ओर बढ़ते हैं। तीसरा चैप्टर कौन सा है उसको भी देखते हैं साथियों, ठीक है। तो तीसरा जो चैप्टर है यह मेरा है भारत के जलप्रपात। तो इसमें भी जितना भी सवाल होगा साथियों टोटल कंप्लीट कर दिया जाएगा, ठीक है। इसलिए वीडियो स्किप नहीं करना। देखिए भारत के जलप्रपात का पहला सवाल क्या है। पहला सवाल है, भारत में सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? तो जोग जलप्रपात जो है साथियों ऊंचा जलप्रपात है सबसे, ठीक है, भारत का। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व विख्यात जोग या गरसोप्पा जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? तो कर्नाटक में स्थित है, करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट है, जोग या गरसोप्पा जलप्रपात का नया नाम क्या था? तो महात्मा गांधी जलप्रपात करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों कि जोग जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो शरावती नदी पर स्थित है, करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, धुआंधार जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो वह साथियों नर्मदा पर है, करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, कपिल धार सॉरी कपिल धारा जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो नर्मदा नदी पर स्थित है, करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिव समुद्रम जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो कावेरी नदी पर स्थित है, करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, कोकक जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो कोगक में है, ठीक है, कहाँ पे है? कोगक। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, हुंडरू जलप्रपात निर्मित जो है साथियों वह स्वर्ण रेखा नदी पर स्थित है, हुंडरू जलप्रपात। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में किस जलप्रपात को लोकप्रिय रूप से नि-, नियाग्रा जलप्रपात के तौर पर जाना जाता है? तो त्रिकुट जलप्रपात करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशिया का सबसे बड़ा जलप्रपात हुंडरू किस जगह के पास है? तो रांची के पास है साथियों, करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, महात्मा गांधी जल महात्मा गांधी जल विद्युत उत्पादक प्लांट जो स्थित है वह कहाँ है? तो जोग प्रताप, ठीक है। आगे नेक्स्ट है साथियों कि कोक, कोकक, गोगक प्रताप जो साथियों, गोगक प्रताप किस किनारे जिले में स्थित है? किस किरा जिले में स्थित साथियों? तो बेलगांव में है, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट है राजा रानी रोरर और रॉकेट से संबंधित जो है वो है जोग प्रताप, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोकलत, कोकलत जलप्रपात बिहार के किस जिले में स्थित है? तो नवादा में स्थित है, करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सशस्त्र धारा जलप्रपात स्थित है तो देहरादून में है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे नेक्स्ट है नीलगिरी के पर्वतीय क्षेत्र में कौन सा जलप्रपात स्थित है साथियों? तो पायकारा है, नीलगिरी के पर्वतीय क्षेत्र में जलप्रपात जो स्थित है वह है पाइकारा, ठीक है। तो साथियों यह तीसरा चैप्टर कंप्लीट हो गया, इसमें भी टोटल सत्रह सवाल थे तो टोटल कंप्लीट हो गया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट चैप्टर की ओर। तो नेक्स्ट चैप्टर जो है साथियों यह है भारत की बहुउद्देशीय परियोजना। तो इसमें भी जितना सवाल होगा टोटल कंप्लीट कर दिया जाएगा, इसको वीडियो स्किप नहीं करना है, दोस्तों को शेयर भी करना है, ठीक है। देखिए इसका पहला सवाल क्या है। पहला सवाल है साथियों कि भारत में प्रथम बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना का निर्माण किस नदी पर किया गया है? तो दामोदर नदी पर किया गया है, करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे नेक्स्ट है साथियों कि भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना जो है वो कौन सी है? तो भाखड़ा नांगल परियोजना करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट है पाराम्बिकुलम, पराम्बिकुलम अलियार परियोजना किन राज्यों में सम्मिलित है साथियों? तो यह केरल और तमिलनाडु में सम्मिलित है, ठीक है। आगे नेक्स्ट है मचकुंड परियोजना किन दो राज्यों को सम्मिलित परियोजना है? तो ओडिशा का है और आंध्र प्रदेश का है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है मयूराक्षी परियोजना से भारत कौन से दो राज्य लाभान्वित हो रहे हैं? तो पश्चिम बंगाल हो रहे हैं और झारखंड, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों कि आंध्र प्रदेश एवं ओडिशा की सम्मिलित परियोजना जो है वह है कौन? मचकुंड है, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है उकाई परियोजना स्थित जो है साथियों गुजरात में ताप्ती नदी पर है। उकाई परियोजना कहाँ है? तो गुजरात में ताप्ती नदी पर, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है कौन सी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना का निर्माण टेंसी नदी घाटी परियोजना के आधार पर किया गया? तो दामोदर नदी घाटी परियोजना टेंसी नदी घाटी परियोजना के आधार पर किया गया था, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है पेरियार जल विद्युत परियोजना किस राज्य में है? तो केरल में है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे नेक्स्ट है सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पर चल रही है साथियों? तो सरदार सरोवर परियोजना जो चल रहा है वह नर्मदा नदी में चल रहा है, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं। नेक्स्ट है इडुक्की, इडुक्की जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो केरल में है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, सलाल जल विद्युत परियोजना किस राज्य में है? तो जम्मू कश्मीर में सलाल जल विद्युत परियोजना है, करेक्ट आंसर जम्मू कश्मीर हो जाएगा, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, बाण सागर परियोजना से लाभान्वित जो राज्य है साथियों वह है उत्तर प्रदेश, फिर है मध्य प्रदेश, फिर है बिहार, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, भारत तथा एशिया की एकमात्र उधोभौमिक संजय जल विद्युत परियोजना किस राज्य से संबंधित है? तो हिमाचल प्रदेश से संबंधित है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे नेक्स्ट है, डिक रोग, डिक रोग जल विद्युत परियोजना देश के किस राज्य से निर्माणाधीन है? तो अरुणाचल प्रदेश से है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकटक शक्ति परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो मणिपुर में स्थित है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे नेक्स्ट है साथियों कि रिहंद, रिहंद बांध जो स्थित है साथियों वह किन राज्यों की सिंचाई में होती है? तो उत्तर प्रदेश और बिहार में इसका उपयोग किया जाता है सिंचाई के लिए, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, तुलबुल परियोजना निम्नलिखित में से नदी से संबंधित है? तो झेलम नदी से तुलबुल परियोजना संबंधित है, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों कि भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर निर्मित है? तो सतलज पर, करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे नेक्स्ट है, सरदार सरोवर परियोजना से लाभान्वित राज्य जो है वह है राजस्थान, फिर है मध्य प्रदेश, गुजरात और महाराष्ट्र। सरदार सरोवर परियोजना से लाभान्वित जो राज्य है साथियों वह है राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात और महाराष्ट्र, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है दामोदर नदी घाटी परियोजना से लाभान्वित जो राज्य है वह है पश्चिम बंगाल और झारखंड है, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा, कौन तमिलनाडु एवं केरल की संयुक्त नदी घाटी परियोजना है? तो वह है साथियों पेराम्बिकुलम है, पेराम्बिकुलम अलियार, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, जयाकबाड़ी परियोजना किस नदी पर स्थित है? जयाकबाड़ी परियोजना जो स्थित है साथियों गोदावरी में है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे नेक्स्ट है, महात्मा गांधी जल विद्युत परियोजना जो स्थित है वह जोग प्रपात पर स्थित है। कहाँ पर स्थित है? जोग प्रपात पर स्थित है, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, बगलीहार जल विद्युत परियोजना की स्थापना किस नदी पर की गई है साथियों? तो चिनाब नदी पर किया गया है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे नेक्स्ट है, कोयना परियोजना किस राज्य की प्रमुख बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है? तो महाराष्ट्र का है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे नेक्स्ट है, नाथपा झाकड़ी, नाथपा झकड़ी परियोजना किस राज्य में स्थित है साथियों? तो हिमाचल प्रदेश में है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे नेक्स्ट है नापथा, नापता सॉरी नाथपा, नाथपा झकड़ी परियोजना जो नदी घाटी है साथियों वह सतलज नदी पर स्थित है, ठीक है। आगे नेक्स्ट है भाखड़ा नांगल एवं संयुक्त जो परियोजना है वह है हरियाणा, पंजाब और राजस्थान की है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गिरना परियोजना कहाँ स्थित है? तो महाराष्ट्र में है गिरना परियोजना, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है हीराकुंड परियोजना किस नदी के जल प्रवाह को नियंत्रित करता है? तो महानदी को नियंत्रित करता है, ठीक है। आगे नेक्स्ट है साथियों कि हीराकुंड परियोजना किस राज्य में है? हीराकुंड परियोजना जो है वह किस राज्य में है साथियों? तो ओडिशा में है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे नेक्स्ट है कर्नाटक में स्थित बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना वहाँ का वह जो है वह कहाँ है? तो तुंगभद्रा में स्थित है, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हिडकल परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो घाट प्रभा में है, करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है काकरापार, काकरापार परियोजना किस नदी से संबंधित है? तो ताप्ती नदी से संबंधित है काकरापार परियोजना, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है उत्तर प्रदेश में रानी लक्ष्मीबाई बांध परियोजना निर्मित है तो बेतवा नदी पर स्थित है, करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन साथियों कि टिहरी पन बिजली, टिहरी पन बिजली कॉम्प्लेक्स किस नदी पर स्थित है? तो भागीरथ पर स्थित है, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ओंकारेश्वर परियोजना निम्नलिखित नदियों में से किससे संबंधित है? तो नर्मदा से संबंधित है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तपोवन और विष्णुगढ़ जल विद्युत परियोजना कहाँ पर अवस्थित है? तो उत्तराखंड में अवस्थित है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन साथियों, दुलहस्ती पावर स्टेशन किस एक नदी पर स्थित है साथियों? तो वह चिनाब नदी पे स्थित है दुलहस्ती पावर स्टेशन, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है, नेक्स्ट सवाल है साथियों कि गंडक, गंडक परियोजना किन दो राज्यों की संयुक्त परियोजना है? तो बिहार का है और उत्तर प्रदेश का है। आगे नेक्स्ट है नागार्जुन सागर परियोजना जिस नदी पर स्थित है वह है कृष्णा नदी, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इडुकी जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो वह केरल में स्थित है, करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो साथियों टोटल जो मैंने कवर करवाया, टोटल चार चैप्टर को कवर, कवर करवाया, ठीक है। तो जिस चारों चैप्टर का जो सवाल था टोटल इंपॉर्टेंट है साथियों, तो इसको ध्यान में रखकर एक बार जरूर कॉपी में नोट कर लीजिएगा, ठीक है। ये एग्जाम में दो से तीन सवाल जरूर से जरूर पूछ सकता है, ठीक है। कल फिर मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।